दोस्तों, आज जानने की कोशिश करते हैं Delhi Sultanate की कहानी। Delhi Sultanate की कहानी भारत के इतिहास का एक अहम हिस्सा है और इसको अगर आपको जानना है तो उस क्रम को जानना पड़ेगा जिस क्रम में यहाँ पे शासन व्यवस्था रही है। ज्यादातर लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन पहले आया कौन बाद में गया, तो उसको समझने की कोशिश। Delhi Sultanate की शुरुआत होती है 1206। Qutb-ud-din Aibak जो पहले एक दास हुआ करता था Muhammad Ghori का, वो नींव रखते हैं Mamluk डायनेस्टी का, जिसे हम slave Dynasty भी बोलते हैं। Qutb-ud-din Aibak की एक खास बात और भी याद रखनी है आपको कि उन्होंने Qutub Minar बनाया था और एक mosque का भी निर्माण किया था Delhi के अंदर। वो कैसे मरे थे वो एक अलग कहानी है, वो भी आप जान सकते हैं। उसके आगे उसी वंश को आगे बढ़ाते हैं Iltutmish. Iltutmish ना सिर्फ सल्तनत को मजबूत बनाते हैं, इसको और दूर तक एक्सटेंड करने की कोशिश करते हैं और जो बहुत सारे बाहरी इन्वेजन्स हो रहे थे उनको रोकने की कोशिश करते हैं। उन्होंने एक प्रणाली की व्यवस्था करी जिसे हम Iqta प्रणाली बोलते हैं। तो Iqta प्रणाली की शुरुआत जो हुई वो Iltutmish ने की, ये आपको पता होना चाहिए। उन्होंने Qutub Minar का जो काम शुरू करा था Qutb-ud-din Aibak ने, वो कंप्लीट किया। उन्होंने Delhi को पॉलिटिकल और कल्चरल कैपिटल बनाया सल्तनत का। तो Delhi को सेंटर पे लाने का अगर किसी का योगदान है तो वो Iltutmish का है। उसके बाद आती हैं Razia Sultan, जो पहली महिला शासक थी सल्तनत की और उनको जाना जाता है उनके एडमिनिस्ट्रेटिव स्किल के लिए। उनका जो शासन था वो 4 साल का था। 1236 से लेके 1240 के बीच में वो शासन करती हैं। उसके बाद एक शासक आते हैं जिनका नाम है बलबन। बलबन का जो साम्राज्य है वो अगर आप देखने की कोशिश करेंगे तो उन्होंने जो सल्तनत की दीवारें हैं उनको और मजबूत करा। दीवारों को मतलब जो व्यवस्थाएं हैं उनको मजबूत करा, एडमिनिस्ट्रेशन और मिलिट्री में काफी बदलाव करे उसने, और उन्होंने एक जो सेंट्रलाइजेशन की पावर है उसका इस्तेमाल करा और जो कंट्रोल किया है उन्होंने नोबल्स। तो अभी हमने शुरू किया Qutb-ud-din Aibak से, Iltutmish, Razia Sultan, बलबन, ये सब एक ही राज। उसके बाद एक व्यवस्था आती है जिसे हम बोलते हैं Khilji Dynasty. padmawat मूवी तो हम सब ने देखी होगी, तो वहां से हम थोड़ा रिलेट कर सकते हैं। ये जलालुद्दीन खिलजी ने इसकी नींव रखी थी। उसके बाद Alludin khilji आते हैं जिसका रणवीर सिंह ने रोल किया था, और ये जाने जाते हैं अपने मिलिट्री कॉन्क्वेस्ट के लिए कि उन्होंने जो विजय हासिल करी और जो इकोनॉमिक रिफॉर्म किए। खासतौर पे Alludin khilji का जब भी नाम आता है तो जो इकोनॉमिक रिफॉर्म है उनके लिए आता है, जो मार्केट रिफॉर्म है उसके लिए आता है, जो मार्केट में प्राइस कंट्रोल की व्यवस्था है, प्राइस सिस्टम कैसे होगा उसको लेके खिलजी वंश और खासतौर पे Alludin khilji ने बहुत सारे बदलाव किए। फिर उन्होंने बहुत सारे कैंपेन लीड किए डेक्कन में, मतलब साउथ में, और जो बाहरी आक्रमण थे उनसे भी बचाने की व्यवस्था करी गई खिलजी के वंश में, और प्राइस कंट्रोल की व्यवस्था उन्होंने इंट्रोड्यूस करी, जो मेजर्स होते हैं उनको कंट्रोल करने की व्यवस्था बनाई उन्होंने, और जो जासूसी की व्यवस्था है वो भी उनके अंदर है, मतलब उनके शासन व्यवस्था के अंतर्गत। तो ये बातें थी खिलजी, खासतौर पे Alludin khilji के तहत। जब Khilji Dynasty, उसके बाद एक अलग डायनेस्टी आती है जिसे हम लोग बोलते हैं Tughlak Dynasty. अब 1290 से 1320 के बीच में इनका शासन चलता है।
उसके बाद 1320 से लेकर 1414 तक वंश का शासन चला। शुरुआत होती है गयासुद्दीन तुगलक से, जो इस डायनेस्टी की शुरुआत करते हैं। उसके बाद आते हैं मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक को हम उनके एम्बिशियस प्लान के लिए जानते हैं, जहाँ पे वो राजधानी बदल देते हैं, जहाँ पे सिक्के बदल देते हैं और बहुत सारे वो बदलाव करने की कोशिश करते हैं, जहाँ पे वो फेल भी हो जाते हैं, तो उसके लिए हम उनको जानते हैं। उन्होंने कैपिटल को शिफ्ट किया था दौलताबाद, ये आपको याद रखना है। टोकन करेंसी का इंट्रोडक्शन करा था, ये बातें आपको याद रखनी है। और इसी वंश का एक शासक था फिरोज शाह, जो जाने जाते हैं अपने एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स के लिए और पब्लिक वर्क के लिए जो उन्होंने करी, ऐसे काम करने की कोशिश करी, चाहे सिंचाई की व्यवस्था हो, चाहे कैनाल्स की या हॉस्पिटल की व्यवस्था हो, ये सारी व्यवस्थाएं जो करी हैं तुगलक वंश के जो शासक हैं फिरोज शाह तुगलक ने, वो करने की। अब और आगे हम देखने की कोशिश करें तो इसमें एक बड़ा इवेंट होता है, तैमूर जो सेंट्रल एशिया का एक, वो जब अटैक करता है इंडिया में और Delhi को पूरा खाली कर देता है, बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन करता है, वो होता है तेरह सौ अट्ठानवे में। टाइम आपको याद रखना है ताकि क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर आपको पता चलता रहे। इसकी वजह से तुगलक जो डायनेस्टी है वो वीक भी हो गई थी। तो अभी हमने जो शुरुआत करा था, शुरुआत करी हमने कुतुबुद्दीन से, फिर Iltutmish आते हैं, Iltutmish के रजिया, रजिया के बाद बलबन, बलबन के बाद खिलजी में अलाउद्दीन, उसके बाद आते हैं तुगलक। तुगलक में दो तीन शासक जो हैं, गयासुद्दीन, फिर मोहम्मद बिन तुगलक, फिर फिरोज शाह तुगलक, वो आपको याद रखना है। फिर तैमूर का आक्रमण। अब और आगे बढ़ते हैं कहानी के, और आगे हम जब बढ़ेंगे तो हमें एक और डायनेस्टी नजर आएगी जिसे हम लोग सैयद डायनेस्टी बोलते हैं। इसकी शुरुआत होती है खिज्र खां से, और सैयद जो डायनेस्टी है ये बहुत दिनों तक नहीं चली और जो भी समय इनका था वो पूरे टाइम लड़ाई में उन्होंने बिताया और खुद का जो साम्राज्य है उसको बचाने की व्यवस्था करते रहे कि कितने देर तक वो बचा के रख पाएंगे। तो जो रीजनल पावर्स थे उन्होंने इनको चैलेंज किया और पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी थी इस दौर पे। तो जो मेन डायनेस्टी है वो आपको याद रखना है, पहला वाला स्लेव वाला, दूसरा खिलजी, तीसरा तुगलक, फिर सैयद। सैयद के बाद एक डायनेस्टी आती है चौदह सौ इक्यावन में, उस वंश की शुरुआत बहलोल लोदी करते हैं। उसके बाद आते हैं सिकंदर लोदी, जो एम्पायर को ना सिर्फ मजबूत करते हैं, कैपिटल को आगरा तक ले जाते हैं। अब आगरा कैपिटल जो लेके गया है वो आपको सिकंदर लोदी याद रखना है। जो इनके आखिरी शासक हैं वो हैं इब्राहिम लोदी। अब जो सबसे जाना जाने वाला शासक है वो भी इब्राहिम लोदी है, क्योंकि इब्राहिम लोदी हार गए थे बाबर से, इस वजह से भी ये जाने जाते हैं। तो ये लास्ट रूलर थे, इंटरनल डिसेंट हो रहा था, एक्सटर्नल थ्रेट्स थी भी, और इसकी वजह से सुल्तनत बहुत कमजोर हो गई थी। तो ये Delhi Sultanate की कहानी है। मुगल अंपायर इसके बाद आता है। मुगल अंपायर की शुरुआत होती है जब इब्राहिम लोदी को बाबर हरा देते हैं पानीपत के युद्ध में, जो पहला युद्ध है पानीपत का पंद्रह सौ छब्बीस का, उसमें हरा देते हैं और ये मुगल वंश की शुरुआत होती। तो ये तो कहानी है Delhi Sultanate के, उसके बनने को लेके, उसके मेन जो वंश थे उनको लेके। इसको एक क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में देखने की कोशिश की गई है ताकि आपको एक बार हल्की सी अंडरस्टैंडिंग लगे। दोस्तों मेरा नाम है संदीप सिंह और इसी तरह के वीडियोज आपको मिलते रहेंगे, देखते रहिए, बने रहिए ऐसे। और जो भी आपको और भी टॉपिक्स पे इस तरह के वीडियो चाहिए ताकि आप चीज़ों को आसानी से समझ जाएं, रिलेट कर पाएँ, तो आप लिख के भेजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।